Hello and good morning everyone, welcome to Learnology. जैसे कि बोला था 2 दिन पहले लास्ट परसेंटेज के वीडियो में कि इसके बाद मैं 2 दिन बाद एग्जाम लेने वाला हूँ, एक परसेंटेज का एक टेस्ट लेने वाला हूँ। वैसे ही मैं आज आ गया हूँ टेस्ट लेके, परसेंटेज का ये रिवीजन टेस्ट है। आज के टेस्ट में क्या होगा मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि आज अभी तक मैंने परसेंटेज का 8 वीडियो बनाया है, पार्ट 8 वीडियो बनाया है। तो ये जो वीडियो है इसमें मैंने 10 क्वेश्चन इंक्लूड किया है, सारे क्वेश्चन मैंने उस 8 वीडियो में करा दिया है। तो उसी से मैंने ये टेस्ट अरेंज किया है। 10 क्वेश्चन है जिसका आंसर तुम लोगों को कमेंट में देना है, और आंसर कैसे दोगे मैं बता दे रहा हूँ। कुछ क्वेश्चंस में ऑप्शन है, तुम लोग क्वेश्चन के नंबर के साथ करेक्ट आंसर का जो ऑप्शन का नंबर है वो डाल के दे सकते हो या फिर पूरा लिख सकते हो आंसर। कुछ क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं है, उसमें क्वेश्चन नंबर देके आंसर लिख देना। इस तरीके से आंसर देना। 2 दिन का टाइम है, 2 दिन के अंदर आंसर देना है। फिर 2 दिन बाद मैं क्या करूंगा, इन सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। तो अगर कोई चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। और हाँ, अगर अभी तक नहीं देखा है तो पुराना जितना सारा वीडियो है देख लेना परसेंटेज का, अगर कोई क्वेश्चन में अटक जाओ। मैं ये भी बोल रहा हूँ कि सारा क्वेश्चन मेरा कराया हुआ है तो कोई चीटिंग मत करना, ये बात मैंने पहले बता दी, लेकिन चीटिंग मत करना, देख लेना खुद को कितना आता है। और अगर किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो रहा है तो जाके फिर उस पार्ट को देख लेना। क्लियर है? तो चलो अभी फटाफट से क्वेश्चन दिखा देते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है if 20% of A plus B equal to 50% of B then value of, तुमको दिख रहा है क्वेश्चन, ऑप्शन देख लो, हाफ, 1/3, 1/4, 1। ये पहला क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, मैंने कराया था जहां तक याद आ रहा है, नहीं बोलूंगा कौन से वीडियो में, फिर नहीं तो तुम लोग चीट कर लोगे। चलो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है 40% of A plus B equal to 60% of A minus B, then इसका वैल्यू तुम्हें निकालना है। ऑप्शन भी देख लो, ये ऑप्शन है। समझ में आया? मैं क्वेश्चन समझा भी दूंगा, सिर्फ तुम लोगों को करना है, करके आंसर देना है। क्लियर है? और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर देना है। नेक्स्ट वीडियो में मैं क्या करूंगा, जो लोग आंसर देंगे, सही आंसर जिन लोगों का होगा या फिर जितना भी जो भी आंसर देंगे सबका आंसर मैं दिखा दूंगा, नाम अनाउंस कर दूंगा कि किसने कितना आंसर सही किया है, कितना अटेम्प्ट किया है, कितना सही किया है, अनाउंस कर दूंगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक रिवीजन टाइप से हो जाएगा, क्योंकि 8 वीडियो हो चुका है तो काफ़ी लंबा हो गया है, अभी और भी आगे आना है तो बीच में एक रिवीजन चाहिए था, तो इसीलिए ये वीडियो मैंने बना दिया। चलो थर्ड क्वेश्चन देख लो। थर्ड क्वेश्चन क्या है, two numbers are respectively 20% and 50% less than a third number, what percentage is the first of the second. इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if X earns 25% more than Y, what percent less does Y earn than X. क्या बोल रहा है यहाँ पे, एक्स वाई से 20% ज्यादा अर्न करता है तो वाई एक्स से कितना परसेंट कम अर्न करता है। इजी क्वेश्चन है, एकदम बेसिक क्वेश्चन है, सब क्वेश्चन करा चुका हूं मैं वीडियो में। तो अगर कोई कहीं भी क्वेश्चन पे अटक जाओ तो चीट मत करना यार, पूरा ट्राई कर लेना, उसके बाद जाके वो वाला वीडियो देख लेना। क्योंकि अगर तुम लोग चीटिंग करोगे, वीडियो देख के आंसर करोगे तो क्या होगा, खुद से ही चीटिंग करोगे, मुझे तो पता नहीं चलेगा, लेकिन तुम लोग खुद से चीटिंग करोगे, जो कि बाद में जाके तुम लोगों का ही तुम लोगों को ही नुकसान करेगा। तो ये काम मत करना एंड क्वेश्चन सब सही से करना। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। In an exam in which full marks were 500, A got 10% less than B and B got 25% more than C, C got 20% less than D. If A got 360 marks, what percentage was obtained by D? क्या बोला है, A को B से 10% कम मिला है, B को C से 25% ज़्यादा मिला है, C को D से 20% लेस मिला है। फुल मार्क्स 500 है, तो A को कितना मार्क्स मिला है ये बता दिया। A को मिला है 360 मार्क्स, ये बता दिया है क्वेश्चन में। तो तुम्हें पूछना है कि D का मार्क्स का परसेंटेज क्या है। क्लियर है, ऑप्शन भी दिख रहा है। तो इन सब क्वेश्चन में क्या करना, तुम लोग क्वेश्चन नंबर देके और ऑप्शन देके, ऑप्शन कौन सा ऑप्शन सही है वो डाल के सीधा बोल सकते हो, सीधा पोस्ट कर सकते हो। और जहां पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ है वहां पे क्वेश्चन के साथ आंसर लिख देना। और हाँ, एक बात, एक ही कमेंट में सारे 10 क्वेश्चन का आंसर लिखना प्लीज। सारा क्वेश्चन एक ही कमेंट में लिखना, क्योंकि फिर अलग अलग कमेंट में लिखोगे तो देखने में प्रॉब्लम हो जाएगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A, B and C scored 28%, 36% and 53% in an exam respectively. B and C passed the exam but A failed. One of them passed by 33 marks and A failed by 17 marks. What is the pass marks of the exam? क्या बोला है, A, B और C को 28%, 36% and 53% marks मिला है। B और C पास किया है लेकिन A fail कर गया है एग्जाम में। अब दोनों में जो दोनों पास किया है B और C, उसमें से कोई एक ने एक 33 मार्क्स से पास किया है, मतलब जो पास मार्क्स है उससे 33 उसको ज्यादा मिला है। और A को कितना कम मिला है, A को 17 मार्क्स कम मिला है पास मार्क्स से। तो तुम्हें पास मार्क्स पूछा है एग्जाम का, ये निकालना है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। The expenses on rice, fish and oil of a family are in the ratio 12:17:3. The prices of these articles are increased by 20%, 30% and देख रहे हो कितना दिया हुआ है respectively. Total expenses family are increased by, ये रेशियो है ये, और इस परसेंटेज में जो एक्सपेंसेस है वो इंक्रीज हो गया है, तो टोटल एक्सपेंसेस कितना इंक्रीज हुआ है परसेंटेज में ये पूछा है। क्लियर है? सारा क्वेश्चन कराया हुआ है, कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं दिया है। मेरे सारे क्वेश्चन जितना सारा है सारे मेरे सेशन का क्वेश्चन है, तो अच्छे से करना है यार। उम्मीद है कि जो लोग आंसर करेगा सभी का आंसर सब सही होगा, अगर वीडियो सही से देखा है तो, नहीं तो पता नहीं। चलो देखते हैं, नहीं देखा है तो देख लेना, अगर कहीं पर अटक जाओ तो देख लेना जाके वो सेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। If the price of tea is increased by 20%, by how much percent the consumption of tea be reduced so that there is no increase in the expenditure on it. Tea का जो प्राइस है वो 20% बढ़ गया है, तो तुम्हें पूछा है कि कितना कंजम्पशन जो है वो रिड्यूस करना पड़ेगा ताकि जो एक्सपेंडिचर है वो चेंज ना हो, एक्सपेंडिचर सेम रहे। क्लियर है? तो देख लेना इसका, सॉल्व करके आंसर दे देना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 20 litres of a mixture contains 20% alcohol and the rest water. If 4 litres of water be mixed in it, the percentage of alcohol in the new mixture will be. 20 litre mixture में 20% अल्कोहल है और बाकी वाटर है, 4 लीटर वाटर ऐड किया गया है, परसेंटेज ऑफ अल्कोहल पूछ रहा है। ये क्वेश्चन तो लास्ट सेशन में ही कराया है जो मिक्सचर वाला सेशन था। ये मैं एक बता दिया क्योंकि ये तुम लोगों को भी शायद याद होगा, क्योंकि सबसे लास्ट वाला जो परसेंटेज का सेशन है ये उसी में कराया है। क्लियर है। चलो आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आज के टेस्ट का सेशन तो नहीं था, ये टेस्ट का सिर्फ क्वेश्चन दिखा रहा था। क्या बोल रहा है, person give 20% of his income to his elder son, 30% of the remaining to the younger son and 10% of the balance he donated to a trust. He is left with 10,080. His income was. Income पूछा है, क्या बोल रहा है, वो अपने इनकम का 20% एल्डर सन को दे रहा है, जो रिमेनिंग बच रहा है जो उसका 30% दे रहा है यंगर सन को, और फिर से जो बच रहा है उसका 10% वो ट्रस्ट में डोनेट कर रहा है। तो सब कुछ कर लेने के बाद उसके पास 10,080 रुपीज बचता है। तो उसका इनकम एक्चुअल में कितना था। क्लियर है, सारा क्वेश्चन समझ में आ गया होगा तुम लोगों को। क्वेश्चन में एक बार बता भी दिया, इंग्लिश में भी पढ़ दिया, हिंदी में भी मीनिंग समझा दिया। उम्मीद है सारा जो क्वेश्चन है तुम लोग अच्छे से कर लोगे। और हाँ, जो लोग करोगे, अटेंड करोगे, सबको बोल रहा हूँ, जो लोग फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो क्वेश्चन अटेंड करो। अगर कहीं पे अटक जाओ वीडियो देख सकते हो, 8 वीडियो है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा सारे वीडियो का। और अगर नहीं भी देखते हो तो नेक्स्ट लेसन जरूर देखना, क्योंकि नेक्स्ट लेसन में जो लोग आंसर देंगे उनके नाम अनाउंस करने के साथ साथ और किसका कितना सही हुआ है वो बोलने के साथ साथ मैं इन सारे क्वेश्चंस को फिर से डिस्कस कर दूंगा, एक बार फिर से डिस्कस कर दूंगा। तो जितना सारा वीडियो है सारे वीडियो का एक साथ आ जाएगा, सारा वीडियो सब रिवाइज हो जाएगा। तो नेक्स्ट लेसन मिस मत करना, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब इसलिए कर लो, और नोटिफिकेशन जो बेल आइकन है वो भी प्रेस कर लेना ताकि नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को अच्छा लगे तो शेयर भी करो, क्योंकि ये जो टेस्ट है और भी लोगों को बोलो कि अटेंड करे, वो शेयर करो इसलिए कि ताकि ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और सब लोग अटेंड करें इसको। क्लियर है। फिर नेक्स्ट लेसन में मैं 2 दिन टाइम दे रहा हूँ, 2 दिन के बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं नाम भी अनाउंस कर दूंगा और सारा जो है डिस्कस भी कर दूंगा क्वेश्चन। तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you and bye bye.